हेलो फ्रेंज, कैसे हो आप सब, आओ में तुम्हें एक कहानी सुनाता हूँ, ये कहानी है एक लालची फॉक्स और क्रेन की, आये सुनते है एक दिन, एक लालची फॉक्स ने एक क्रेन को खाने पे बुलाया इंविटेशन से क्रेन बहुत खुश हुआ, वो एक्जाक्ट टाइम पे फॉक्स के घर पोहच गई और अपनी लंबी चोंच से दर्वाजा नौक किया, फॉक्स उससे खाने की टेबल पर लेकर गई और दोनों के लिए सूप सर्व किया क्योंकि क्रेन के लिए प्लेट बवर चोटी थी इसलिए वो सूप नहीं पी पा रही थी लेकिन फॉक्स ने अपना सूप जल्दी से पी लिया क्रेन गुस्सा और परेशान था, लेकिन उसने अपना गुस्सा नहीं दिखाया और अच्छे से बहेव किया फॉक्स को सबक सिखाने के लिए उसने उसको अगले दिन दिनर पे बुलाया उसने भी सूप सर्व किया, लेकिन इस बार सूप दो छोटे फ्लावर वास में सर्व किया लेकिन फॉक्स सूप नहीं पी सकी, फॉक्स की क्लोज्ड नेक की वाजह से फॉक्स को अपनी गलती रियलाईज हुई और वो भूखा घर चला गया इस कहानी से सीख मिलती है कि जैसा करोगे, वैसा भरोगे जैसे को तैसा